हेलो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ हैं। और देखिए आपकी वर्कशीट्स तो बेटा ख़त्म हो गई थी, तो अब वर्कशीट्स की रेगुलर वीडियोस नहीं, अब अपडेट है आपके पास। टाइमलाइन दी गई है आपके एग्जामिनेशंस की और Declaration of results जो आपका ये करंट सेशन है 2020-21, उसका कब आपके एग्ज़ाम्स होंगे, कब आपका रिज़ल्ट आएगा, कौन सी क्लास का एग्ज़ाम कौन सी ड्यूरेशन में है और कब उनका रिज़ल्ट आउट होने वाला है। इसके लिए हमें डिपार्टमेंट से आज ये ऑर्डर मिला है। तो आपसे, क्योंकि बहुत से बच्चे बार बार क्वेश्चन पूछ रहे थे एग्ज़ाम कब होंगे, कैसे आगे चलेगा शेड्यूल, तो आपकी क्लैरिटी के लिए मैं आपके साथ ये जो ऑर्डर आया है वही शेयर कर रही हूँ जो डिपार्टमेंट के थ्रू है। आप वेबसाइट पे भी दे सक देख सकते हो एडुडेल की, जिसमें कि आपको बेटा ये बताया गया है कि अभी आप, I hope कि आप लोग अच्छे से सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं और आपकी जो टाइमलाइन है वो टाइमलाइन आई है एग्जामिनेशन की, जिसमें असाइनमेंट और प्रोजेक्ट जैसा कि आप आजकल दे रहे हैं और प्रैक्टिकल वर्क भी चल रहा है, तो आपका फिफ्टींथ तक, फर्स्ट मार्च से लेके फिफ्टींथ मार्च तक प्रैक्टिकल के जो प्रोजेक्ट्स हैं या आपके असाइनमेंट्स हैं वो सब सबमिट होंगे सभी बच्चों के। ऑनलाइन जो मार्क्स हैं सिक्स, जो एट्थ क्लास तक के बच्चों के, एट्थ क्लास तक के, थर्ड से एट्थ क्लास तक के बच्चों के जो ऑनलाइन मार्क्स हैं वो फिफ्टीन से ट्वेंटी फिफ्थ में रेडी हो जाएंगे और थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को आपका रिजल्ट आउट हो जाएगा for class third to eighth, class three से एट्थ तक बेटा, थर्ड क्लास से लेके एट्थ क्लास के बच्चों के लिए सेशन इकतीस मार्च को ही एंड हो जाएगा और फर्स्ट अप्रैल से उनकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी नेक्स्ट ईयर की। उनका सेशन 2021-22 स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि थर्ड में पढ़ने वाला बच्चा फोर्थ पे या फिफ्थ में पढ़ने वाला सिक्स्थ में, इसी तरह से एट्थ का बच्चा नाइन्थ में, नाइन्थ का सेशन फर्स्ट अप्रैल 2021 से स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए बेटा मिड टर्म और प्री बोर्ड, जैसा कि आपको पता है कि मिड टर्म एग्जाम 20 मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं, आपके पास डेट शीट भी आ चुकी है। तो मिड टर्म मार्क्स आपके 20 मार्च से फिफ्टींथ अप्रैल तक चलेंगे, जो क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक का शेड्यूल है जो आपको पहले भी दिया जा चुका था। अब इसमें और जो चेंजेस हैं जो हम लोग नाइन्थ से ट्वेल्थ के लिए अभी तक क्लियर नहीं थे कि कब तक सेशन चलेगा, किस तरह से सारे एग्जाम्स होंगे, तो बेटा देखिए ये क्लैरिटी आज हो गई है कि आपका जो शेड्यूल है अपकमिंग एग्जाम, अपकमिंग जो एग्ज़ाम्स होंगे उनका शेड्यूल क्या रहेगा। तो आपका एक यहाँ पे देखिए online entry of the exam mid term जो आपका हो जाएगा और इसके बाद प्री बोर्ड होगा, ये आपका ट्वेंटी सेकेंड मार्च से लेके नाइनटीन्थ अप्रैल तक, क्योंकि प्री बोर्ड चल रहे हैं ट्वेल्थ क्लास के, नाइन्थ क्लास का तो बेटा नाइन्थ और इलेवेंथ का तो मिड टर्म है, लेकिन जो टेंथ ट्वेल्थ है उनका ये प्री बोर्ड है। तो ये प्री बोर्ड जो एग्जामिनेशन है उनका, उसके लिए ट्वेंटी सेकेंड मार्च से लेकर नाइनटीन्थ अप्रैल तक का आपका मार्क्स जो अपलोड होने हैं सीबीएसई की साइट पे, आपका ऑनलाइन एंट्री होगी। इसके बाद कॉमन एनुअल एग्ज़ाम यानी कि नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास, नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के लिए स्पेशली ये जो है कि थर्ड मई से, जैसा कि बोर्ड एग्ज़ाम आपको पता है सिक्स्थ मई से स्टार्ट है, तो थर्ड मई से ही हमारे होम एग्ज़ाम यानी कि नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के एग्ज़ाम होंगे।
और थर्ड में से एग्ज़ाम होने के बाद फिफ्टीन जून को आपका रिज़ल्ट आउट कर दिया जाएगा। और commencement of class tenth and twelfth, जब आपका नाइन्थ और इलेवेंथ का बेटा जब रिज़ल्ट आ जाएगा तो आपकी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चे जो होंगे आप फ़र्स्ट जुलाई से आपके लिए सेशन, नया जो सेशन है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा, जो टेंटेटिव एज़ पर अभी जो गाइडलाइंस आई हैं उसके अकॉर्डिंग है। और आप सभी जानते हैं कि पेंडेमिक दोबारा फिर दोबारा कुछ स्टेट्स में ऐसा हो चुका है कि फिर से कोविड फैलता जा रहा है, तो आप सभी को ध्यान रखना है, आपको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करना है। आप जब भी स्कूल आएँ तब भी ध्यान रखें, अपने आसपास भी ध्यान रखें, आपको मास्क पहनना है, आपको सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है और साथ ही साथ समय समय पर अपने हैंड्स वॉश करने हैं, अपने हेल्थ हाइजीन को, हैंड्स हाइजीन को फॉलो करना है और अच्छा खाना खाइए बेटा, इम्यूनिटी को अपनी स्ट्रॉन्ग बनाइए ताकि आप अच्छे से अपने एग्ज़ाम्स दे सकें। और ये आपकी जो अपडेट है इससे आज आपको क्लैरिटी मिल गई है कि आपका सेशन कब तक एंड होगा। तो I hope everything is clear to you. So keep learning and enjoying, stay blessed and healthy. Thank you, have a nice day.